हेलो दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त Chandrashekhar Shunya to infinity channel में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर ठोकें और सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाएं, जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों इस वीडियो से आपको दोस्तों राजस्थान के जितने भी एग्जाम होंगे RAS से लेकर आपको patwari, VDO, vanpal, Vanrakshak, high court, ranger, SI, Rajasthan police, आपको जितने राजस्थान में होंगे एग्ज़ाम उन सभी में आपको बहुत हेल्प मिलेगी दोस्तों। तो आप इन वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और फिर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि वीडियो कैसा लगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों। आज अब पढ़-, हम पढ़ेंगे राजस्थान निर्वाचन आयोग के बारे में। तो हम जान लेते हैं पहले राजस्थान निर्वाचन आयोग के बारे में। तो निर्वाचन आयोग क्या है उसके बारे में जानेंगे कि भारत का निर्वाचन आयोग क्या है, फिर हम राजस्थान निर्वाचन आयोग की संपूर्ण जानकारी आपको देंगे। तो पहले बात करते हैं राजस्थान निर्वाचन आयोग, ठीक है, जिसमें भारत का निर्वाचन आयोग की बात करते हैं कि भारतीय निर्वाचन आयोग क्या है। तो इसे बोलते हैं ये रहा इलेक्शन कमिश्नर, ठीक है, ठीक है। तो शुरू करते हैं, ईसीआई बोलते हैं इसको, भारतीय निर्वाचन आयोग को ईसीआई बोलते हैं। अब ये क्या काम करता है तो दोस्तों बता दूं, ये काम करता है राष्ट्रपति, संसद के, एमपी के जितने एमपी हैं, महारा उबो सॉरी उपराष्ट्रपति के, विधानसभा के जितने सदस्य हैं उन सभी का चुनाव करवाता है भारतीय निर्वाचन आयोग। याद रखना कि भारतीय निर्वाचन आयोग किन किन का चुनाव करवाता है, राष्ट्रपति, संसद, एमपी, उपराष्ट्रपति, विधानसभा का चुनाव करवाता है, ठीक है, हो गए। फिर क्या काम करता है भारतीय निर्वाचन आयोग, जिसे चुनाव आयोग के नाम से भी जानते हैं, याद रखना वो तो सभी को पता है। ये एक कैसी संस्था है तो एक स्वायत्त संवैधानिक निकाय है, ये संविधान में दर्ज की गई है इसलिए संवैधानिक निकाय है, जो भारत के संघ और राज्य चुनावों की प्रक्रिया का संचालन करती है, ठीक है। भारतीय संविधान का भाग 15 चुनावों से संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट। इसकी दोस्तों हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है, याद रखना। क्वेश्चन देखते ही आपको पता चलेगा, लाइन देखते ही आपको पता चलेगा कि इसकी हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना। फिर देखिए भारतीय संविधान का भाग 15 किससे संबंधित है, चुनावों से संबंधित है। फिर चुनाव आयोग की स्थापना कब की गई थी तो दोस्तों 25 जनवरी 1950 को आपको चुनाव आयोग की 1950 को संविधान के अनुसार की गई, ठीक है। कब की गई चुनाव आयोग की स्थापना? 25 जनवरी 1950 को, ठीक है, ये राइट आंसर।
भाग पंद्रह के अनुसार चुनावों से संबंधित है। संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस तक चुनाव आयोग भी इसके बारे में ही है और सदस्यों की शक्तियां, कार्य, पात्रता आदि से संबंधित है 324 से तीन सौ उनतीस तक। ठीक है, ये आपको याद रखना है। निर्वाचन आयोग का सचिवालय के बारे में बात करें कि निर्वाचन आयोग का सचिवालय कहाँ है, तो वो है दोस्तों नई दिल्ली में। कहाँ है? नई दिल्ली में है निर्वाचन आयोग का सचिवालय, याद रखना। कार्यकाल कितना होता है भारतीय निर्वाचन आयोग का? तो दोस्तों छः वर्ष पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो वो होगी। ठीक है, भारत का प्रथम चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। कौन थे? सुकुमार सेन थे भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त, याद रखना। फिर देखें वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा हैं। कौन थे? अभी वर्तमान में आपको पूछे जो तेरह अप्रैल 2021 से बने हैं उनसे, तो वह है मुख्य चुनाव आयुक्त भारत के सुशील चंद्रा। याद रखना कौन है? सुशील चंद्रा। इनसे पहले कौन थे चुनाव आयुक्त? तो आपको पता है सुनील अरोड़ा जी थे पहले। इनसे पहले सुशील चंद्रा जी से पहले कौन थे? सुनील अरोड़ा। तो अभी वर्तमान में 2021 में सुशील चंद्रा है, उनसे पहले थे सुनील अरोड़ा जी थे। ठीक है, अब आगे चलते हैं। ये तो हो गई इंडिया की जो हमें बेसिक नॉलेज जरूरी है, यहीं से भी क्वेश्चन आते हैं। इसलिए राज्य निर्वाचन आयोग यानी राजस्थान निर्वाचन आयोग या स्टेट इलेक्शन कमीशन, ठीक है, तो पंचायती राज किन किन का चुनाव करवाती है? ये जो राज्य निर्वाचन आयोग है वह किन किन का चुनाव करवाती है? पंचायती राज का जो नगरीय स्थानीय स्वशासन है उन सभी का चुनाव करवाते हैं, जिसमें नगर परिषद, नगर निगम सभी आ जाती है। तो इस नगरीय और स्थानीय स्वशासन का चुनाव करवाती है। ये एक संवैधानिक निकाय है। किस प्रकार की निकाय है ये? संवैधानिक निकाय, याद रखना इंपॉर्टेंट है, हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है। आगे बताता हूँ आपको और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन। तैंतीसवें संविधान संशोधन, कौन सा संविधान संशोधन? तैंतीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था उसके तहत दो सौ तिरालीस के, कौन सा? दो सौ तिरालीस के पंचायती राज संस्थानों में जो चुनाव होते हैं उससे संबंधित है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि दो सौ तिरालीस के पंचायती राज संस्थानों में जो चुनाव होते हैं उनसे संबंधित है। तथा अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जेड है, याद रखना दो सौ तिरालीस जेड है जो शहरी स्थानीय स्वशासन संस्थाएं हैं उनका जो चुनाव होता है वो दो सौ तिरालीस जेड ए के अनुसार होता है। करवाने हेतु राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किया गया। ठीक है, याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। राजस्थान चुनाव आयोग की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई। कब हुई राजस्थान चुनाव आयोग की स्थापना? तो उन्नीस सौ चौरानवे में भारत के संविधान उन्नीस क के, किसमें? उन्नीस क के आर्टिकल 243 में हुई। किसमें? उन्नीस नाइन के में, नाइन के दो सौ तिरालीस के तहत की गई, जिसमें राज्य का एक चुनाव आयुक्त होगा। कितना होगा राज्य में? एक चुनाव आयुक्त होगा, केवल और केवल एक चुनाव आयुक्त होगा, एक सदस्य ही है राजस्थान में। ठीक है, राजस्थान में 1960 से पंचायत का चुनाव हो रहे हैं। कब से हो रहे हैं राजस्थान में पंचायत के जो चुनाव हो रहे हैं? पूछ ले आपको कि जो राजस्थान में जो चुनाव हो रहे हैं पंचायत के, वो कब से हो रहे हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में देते हैं। राजस्थान में 1960 में से पंचायत के चुनाव हो रहे हैं। ठीक है, सबसे पहला पंचायती चुनाव 1960 में पंचायती राज विभाग द्वारा करवाया गया। किसके द्वारा करवाया गया? सबसे पहला पंचायती चुनाव 1960 में पंचायती राज विभाग द्वारा करवाया गया। और अब इस समय पूछ ले कि इस समय कौन सा चुनाव हो रहा है, तो 11वें आम चुनाव 2020 में भी राज्य चुनाव आयोग द्वारा करवाया गया। ठीक है, कौन सा अभी 2020 में पूछे कि 2020 में कौन सा चुनाव आयोग काम किया, तो 11वां अभी जो वर्तमान में हुआ। और वर्तमान की बात करें तो 33 जिला परिषदों में, कितने जिला परिषदों में? 33 जिला परिषदों में 1014 निर्वाचन क्षेत्र हैं। बात करें कि कितने निर्वाचन क्षेत्र आते हैं जिला परिषदों के अनुसार, तो वर्तमान में जो 33 जिला परिषदों हैं उनकी 1014 निर्वाचन क्षेत्र हैं। कितने? 1014 निर्वाचन क्षेत्र हैं। राजस्थान में अभी 2021 में 33 जिला परिषदें हैं। और नवीनतम कौन सी पूछे आपको, नवीनतम जिला परिषद कौन सी है, तो वो है प्रतापगढ़। याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट लाइनें हैं। ठीक है, इनको कि कितनी जिला परिषद? 33 जिला परिषद। निर्वाचन क्षेत्र कितनी है इसमें? 1014। और अभी वर्तमान में कौन सी जिला परिषद बनी, तो वो है नवीनतम प्रतापगढ़। याद रखना। राज्य में राज्य निर्वाचन आयोग को एक सदस्य ही बनाया गया। कितना सदस्य ही? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। राज्य निर्वाचन आयोग कितने सदस्य ही? एक सदस्य ही बनाया गया है, याद रखना ये भी आपको। आगे चलो कि राज्य में राज्य निर्वाचन आयोग का एक सदस्य ही बनाया गया। राज्य निर्वाचन आयुक्त ही निर्वाचन आयोग का प्रमुख होता है। याद रखना कि राज्य जो निर्वाचन आयुक्त है वही निर्वाचन आयोग का प्रमुख होता है। आगे बताता हूं आपको, ठीक है, आगे देखो कि जो जिला परिषद का प्रशासनिक अधिकारी होता है, इलेक्शन करवाएंगे, इलेक्शन करवाएंगे तो वहाँ कुछ ना कुछ तो होना चाहिए, कोई अधिकारी होना चाहिए। तब जिला परिषदों का प्रशासनिक अधिकारी की बात करें आपसे कि जिला परिषद का जो प्रशासनिक अधिकारी है उसे क्या कहते हैं, तो वो है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, जिसे मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में जानते हैं। ठीक है, पंचायत समिति के बारे में पूछे कि पंचायत समिति का प्रशासनिक अधिकारी कौन सा होता है, तो होता है VDO। क्या होता है? VDO, जिसे बोलते हैं ब्लॉक डिवीजन ऑफिसर। क्या बोलते हैं? बी का ब्लॉक डिवीजन ऑफिसर।
खंड विकास अधिकारी के रूप में इसे जानते हैं। ठीक है, ग्राम पंचायत का राजनीतिक प्रमुख सरपंच होता है। कौन होता है? राजनीतिक, जो इसी से हम चुनाव द्वारा चुनते हैं, प्रत्यक्ष चुनाव करते हैं इनका, तो जिसका चुनाव प्रत्यक्ष रूप से जनता करती है। कौन करती है? जनता करती है, प्रत्यक्ष रूप से करती है। सरपंच को शपथ कौन दिलवाते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सरपंच को शपथ कौन दिलवाता है? तो शपथ रिटर्निंग ऑफिसर दिलाते हैं। कौन दिलाते हैं? Returning officer. और अपना त्यागपत्र वो किसे देता है? अपना उपरा उप सरपंच को देता है, याद रखना है। तो अपना त्यागपत्र खंड विकास अधिकारी को सौंपते हैं, ये भी सुन लीजिए। कभी कभी आपको ऑप्शन में उप सरपंच भी देते हैं, कभी कभी देते हैं आपको, अगर वो नहीं देंगे तो आपको करना क्या है, त्यागपत्र खंड विकास अधिकारी को यानी VDO को ही सौंपते हैं। ठीक है, आगे देखिए कार्यकाल और नियुक्ति। कार्यकाल की बात करें, राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? इसकी नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। चुनाव आयुक्त उसी प्रकार हटाया जा सकता है जिस प्रकार उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए जा सकते हैं, अन्यथा किसी और प्रकार से नहीं। चुनाव आयुक्त इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चुनाव आयुक्त किस प्रकार हटाया जा सकता है? जिस प्रकार उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है अभियोग लगा के, उसी प्रकार इसे हटाया जा सकता है, अन्यथा इसको नहीं हटाया जा सकता। आयुक्त का कार्यकाल की बात करें राजस्थान के, तो वो है दोस्तों पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष, जो भी पूर्ण पहले हो। ठीक है, नियुक्ति हो गई अपनी। अब हम पढ़ेंगे राज्य निर्वाचन आयोग के कार्य, जो आप जानते हैं कि मुख्य कार्य तो क्या है, जो स्थानीय निकाय है जैसे पंचायती राज हो गया, नगर पालिकाएं हो गई, जो भी है उनका चुनाव या संचालन करती है, पता है आपको। मतदाता सूचियां तैयार करने का काम करती है, चुनाव अधिकारियों की नियुक्ति करने का काम करती है और जो चुनाव चिन्ह होते हैं उनको आवंटित करवाती है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे दोस्तों आयोग के कार्यों के अधीक्षण, ठीक है, पर्यवेक्षण, नियंत्रण में सहायता के लिए सचिव का प्रावधान किया गया। किसका प्रावधान किया गया भाई? ये जो अधीक्षण कौन करेगा, पर्यवेक्षण कौन करेगा, इसका नियंत्रण कौन करेगा, तो उसके लिए एक सचिव का प्रावधान किया गया। ठीक है, और उस सचिव को क्या कहते हैं इसमें, तो उसे बोलते हैं दोस्तों मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रूप में उसे जानते हैं। याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्तमान में अगर पूछें आपसे कि वर्तमान में राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन है, तो वर्तमान में प्रेम सिंह मेहरा। कौन? प्रेम सिंह मेहरा राज्य निर्वाचन आयुक्त हैं दोस्तों। अश्विन भगत, अश्विन भगत मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रूप में चुने गए। अश्विन भगत याद रखना, मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रूप में अश्विन भगत। राजस्थान के प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? कौन थे राजस्थान के प्रथम निर्वाचन आयुक्त? कौन थे दोस्तों? अमर सिंह राठौड़। कौन थे? अमर सिंह राठौड़ थे और उन्होंने एक जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को शपथ ली थी या पदभार संभाला था। ठीक है, राजस्थान के प्रथम मुख्य निर्वाचन अधिकारी पूछ लें आपसे एवं सचिव के पद पर कौन रहे, तो वह बी बी मोहंती थे। कौन थे? बी बी मोहंती थे।
अब हम क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन क्वेश्चनों को ज़रूर सॉल्व कर लीजिएगा। आपको बताना है राजस्थान का कौन सा विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा क्रमांक वन पर है। अब बताओ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मनोहर थाना, अजमेर, सादुल शहर और बानसूर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका मैं बता देता हूँ आपको, पता नहीं होगा। सादुल शहर दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा क्रमांक एक पर है, ठीक है, राजस्थान का है ये। फिर दूसरा क्वेश्चन अपने पास, राजस्थान का राज्य निर्वाचन आयोग है, किस प्रकार का आयोग है राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग? बताना है। भारतीय निर्वाचन वो चुनाव आयोग की इकाई है, संवैधानिक संस्था है, कार्यपालिका संस्था है, एक वैधानिक संस्था है। तो बताना आपको किस कौन सी है। तो देखो वैधानिक संस्था भी नहीं है, संविधान में इसका दर्ज है तो ये तो संवैधानिक है, तो संवैधानिक संस्था है, ठीक है। आगे चलते हैं, राज्य निर्वाचन आयोग। राज्य निर्वाचन आयोग किस प्रकार का है? बहुसदस्य ही है, त्रिसदस्य ही है, द्विपक्ष है या दो सदस्य ही है या एक सदस्य ही। मैंने आपको बताया था कि ये एक सदस्य ही होता है, तो इसका राइट आंसर एक सदस्य ही। ग्राम सभा का गठन होता है, इसमें आपको राइट आंसर बताना है कि ग्राम सभा पंच सरपंच या उप, वो पंच उपसरपंच मिलकर ग्राम पंचायत क्षेत्र में निवास कर रही समस्त जनता से, ग्राम पंचायत क्षेत्र को मतदाता सूची में पंजीकृत सदस्यों से, पंचायत समिति क्षेत्र में पंजीकृत सभी सदस्यों से। तो आपको बता दूं ग्राम सभा का गठन कैसे होता है। ग्राम पंचायत होती है, उस क्षेत्र में जो मतदाता सूची में जो पंजीकृत सदस्य होते हैं वही इसका निर्माण करते हैं, ग्राम सभा का गठन करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो गया तीन नंबर। कितना? तीन नंबर इसका राइट आंसर हो गया। चौथा क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, पंचायती राज संस्थानों का चुनाव करवाने का दायित्व किसका है? भारतीय निर्वाचन आयोग, पंचायती राज विभाग, राजस्थान सरकार, राज्य निर्वाचन आयोग, मुख्य चुनाव अधिकारी राजस्थान। ठीक है, तो पंचायती राज संस्थानों का चुनाव करवाने का दायित्व है राज्य निर्वाचन आयोग का, याद रखना। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे का मुख्य उद्देश्य क्या था? प्रशासन में जनसंख्या की सहभागिता में वृद्धि। ये इंपॉर्टेंट है, इसका राइट आंसर। ठीक है, निम्नलिखित में से किसे भंग नहीं किया जा सकता परंतु समाप्त किया जा सकता है? Important question, very important question. चार ऑप्शन है आपके पास, तो इसका राइट आंसर याद रखना दोस्तों, राज्य विधान परिषद। कौन सी? राज्य विधान परिषद इसका राइट आंसर है। ठीक है, जिसे भंग नहीं किया जा सकता परंतु समाप्त किया जा सकता है, याद रखना।
अब आपको कूट में उत्तर देना है आपको कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त के संबंध में क्या सही है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त के संबंध में क्या सही, इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, इसका सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की भांति पदच्युत होता है, ठीक है। वह राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद, विधानमंडल के सदस्यों का चुनाव करता है। इसका कार्यकाल पाँच साल का होता है। अब इसको राइट आंसर <clears throat> आपको बताना है कि इसमें कौन सा आंसर सही है। बताइए, चार ऑप्शन आपके पास, या इसके चारों सही है, या इसके एक दो तीन सही है, या इसका वन टू फोर सही है। इसमें राइट आंसर आपको बताना है। देखो ऊपर वाला दिख नहीं है, अब बताइए। देखो मैं बताता हूँ, सबसे पहले इसकी नियुक्ति तो राष्ट्रपति करता है, ये तो बात सही है आपको, ठीक है। इसका सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की बात ही पदच्युत होता है, ये भी मैंने बताया था, ठीक है। फिर तीसरा है, वह राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद और विधानमंडलों के सदस्यों का चुनाव करता है, करता ही है। बताइए, बताया था स्टार्टिंग में ही, पहला ही क्वेश्चन था ये, ठीक है। लेकिन इसका कार्यकाल छः वर्ष का होता है दोस्तों, कितना? छः वर्ष का होता है, तो ये गलत हो गया। क्लियर? वन टू थ्री इसका राइट आंसर। फिर आगे चलते हैं, चुनाव के समय किस चुनाव क्षेत्र में चुनाव प्रसार बंद कर देना चाहिए? तो चुनाव समाप्त होने के अड़तालीस घंटे पहले, ये आपको सभी को पता है, ये तो बिल्कुल राइट आंसर, ठीक है। निर्वाचन आयोग का चेयरमैन कौन होता है? आय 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 बताइए। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्य चुनाव आयुक्त, तो आपको सबको पता है मुख्य निर्वाचन आयोग। परिसीमन आयोग का अध्यक्ष होता है, ये बताइए। परिसीमन आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति, गृह मंत्री, मुख्य चुनाव आयुक्त, प्रधानमंत्री। तो ये भी बिल्कुल राइट आंसर है, मुख्य चुनाव आयुक्त। राजस्थान राज्य चुनाव आयोग की स्थापना कब की गई? ये गया वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। राजस्थान राज्य चुनाव आयोग की स्थापना कब की गई है? तो मैंने आपको बताया था उन्नीस सौ चौरानवे, भूलने की बात ही नहीं है इसमें तो। तेरहवा क्वेश्चन है, राजस्थान के प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे भाई साहब? प्रथम निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो अमर सिंह राठौड़ जी थे। राजस्थान के प्रथम मुख्य निर्वाचन अधिकारी पद पर, सचिव के पद पर कौन रहे? तो आपको पता है बी बी मोहंती साहब रहे, बी बी मोहंती साहब। पंद्रहवा लास्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के वर्तमान चुनाव आयुक्त कौन है राजस्थान की? तो आपको पता है कौन है, प्रेम सिंह मेहरा इसके राइट आंसर है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, क्वेश्चन कैसे लगे? अगर आपको अच्छे लगे हो तो आप लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं दोस्तों वीडियो कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक धन्यवाद।